जय माँ काली मित्रों, आपका मेरे चैनल माँ काली माँ दुर्गा शक्ति संवाद में स्वागत है। मित्रों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कीजिए जिससे मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। मित्रों, जैसा कि आप सभी जानते हैं दिवाली का समय है और इस दिवाली पर कोई ना कोई अचूक उपाय ज़रूर करना चाहिए जिससे हमारे घर की जो दरिद्रता है, जो दारिद्र्य है, वो हमारे घर से हमेशा के लिए चला जाए और माँ लक्ष्मी का हमेशा के लिए हमारे घर में वास हो। और जब माँ लक्ष्मी निवास करती हैं तो घर की बहुत सारी परेशानियाँ अपने आप ही हमको छोड़कर चली जाती हैं। तो मित्रों, ये जो उपाय है बहुत पुराना उपाय है जो मेरी माताजी बहुत समय से करती आ रही हैं और जब तक वो जीवित रही ये उपाय वो करती रही। तो मित्रों, उपाय छोटा ही है, ज़्यादा बड़ा नहीं है और बहुत आसान भी है और उन महिलाओं के लिए तो बहुत आसान है जो सुबह जल्दी उठ जाती हैं। तो आप उस उपाय को कीजिए, माँ भगवती आपको पूर्ण आशीर्वाद प्रदान करेंगी और आपके घर में महालक्ष्मी अखंड रूप से निवास करेंगी। देखिए, आपको करना क्या है कि आपको एक जो आपके घर में अगर किसी के घर में बेकार पड़ा जो पंखा होता है, जिसे आप हैंड फैन कहते हैं, जो हाथ से पंखा जला जाता है, वो पंखा आपके पास हो, जो पुराना पंखा हो, वो पंखा आपको लेना है। घर में अक्सर ऐसा पंखा मिल ही जाता है, लेकिन आज का समय ऐसा है कि पंखे का मिलना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि हमारी माताजी ये उपाय तो पंखे पर ही करती थी और हमारे घर में कहीं ना कहीं ये पंखा दिवाली के दिन मिल ही जाता है, चाहे कहीं से भी मिले पर मिल ही जाता है। तो हम ये उपाय हर साल करते हैं, तो आप भी कीजिए। आपको एक पुराना पंखा लेना है, लेकिन अगर आपके घर में पंखा नहीं है पुराने वाला, जो है जिसको हाथ से झलते हैं हम, अगर वो पंखा नहीं है आपके पास, तब आप क्या करें, कोई छोटा कागज़ भी ले सकते हैं या कोई गत्ता, कार्डबोर्ड टाइप का कुछ भी जो आपको मिल जाए, या मिठाई का डब्बा आपको मिल जाए, कुछ इस तरह का आप ले सकते हैं। लकड़ी का छोटा छोटा सा टुकड़ा मिल जाए, कुछ भी मिल जाए, मतलब जिस पे आप वो जो सामग्री मैं बता रही हूँ आप जिस पर रख सकें, तो या अखबार का टुकड़ा भी आप ले सकते हैं। तो पंखा मिल जाए तो ज़्यादा उत्तम होगा। तो वो पंखा आपको लेना है और जब आप सोकर उठेंगे, जो दिवाली होगी, दिवाली पूजन से जो अगला दिन होगा, उस समय आपको सुबह जल्दी उठना है, चार बजे के आसपास। चार बजे के आसपास आपको उठना है और उठने के बाद में आपको सबसे पहले अपने घर में झाड़ू लगानी है। चारों तरफ आप झाड़ू लगाएं। झाड़ू लगाने के बाद में आपके घर में से जो कूड़ा निकलेगा उस कूड़े को उठा करके, ज़्यादा कूड़ा हो तो ज़्यादा मत रखिएगा, थोड़ा कूड़ा, थोड़ा कूड़ा उठा करके आपको उस गत्ते पर या पंखे पर, अगर आपके पास जो भी अवेलेबल है उस पर आपको वो कूड़ा रखना है। और कूड़ा रखने के बाद में आपको उस पंखे के ऊपर कूड़ा रखना है और कूड़े के ऊपर ही आपको एक दिया जलाना है और दिया आप वो सरसों के तेल का जलाएंगी और चार मुखा दिया वो आपको जलाना है।
चार मुखा वो दिया जलाना है और जलाने के बाद में चुपचाप आपको किसी से बोलना नहीं है। जब आप उठें चुपचाप रहें, किसी से बात ना करें और चुपचाप ही आपको, क्योंकि एक उपाय जो होता है बिना बोले होता है, इसमें किसी से बोलना नहीं होता है। अगर आपको रास्ते में कोई भी व्यक्ति मिले, वैसे तो इतनी सुबह कोई नहीं मिलेगा, अगर मिलता भी है वो आपसे बात करना चाहे तो आपको बिल्कुल भी बात नहीं करनी है। आपको वो कूड़ा रखें और चार मुखी दिया आपको घर से ही प्रज्वलित करना है। वो कूड़ा रखें और वो दिया प्रज्वलित करें और अपने घर के बाहर निकल जाएं। और आपको इस शब्द कहते रहना है कि दरिद्रता हमारे घर से चली जाए, माँ लक्ष्मी हमारे घर में आ जाए, दरिद्रता चली जाए, माँ लक्ष्मी आ जाए, दरिद्रता चली जाए, माँ लक्ष्मी आ जाए। इस तरह हमारी माता तो क्षेत्रीय भाषा में कहती थी, वो तो मैं आपको नहीं बताऊंगी क्योंकि अपने स्थान की अलग अलग क्षेत्रीय भाषा होती है, तो हमारी माता जी अलग भाषा में कहती थी, लेकिन मैं आपको सीधी सरल बात भाषा में बता रही हूँ कि दरिद्रता चली जाए लक्ष्मी आ जाए, दरिद्रता चली जाए लक्ष्मी आ जाए। इस तरह आपको बोलते जाना है। और वो जो कूड़ा है, वो जो पंखा जैसा कि आपने सामग्री रख रखी है, वो ले जा कर के आपको अपने घर के बाहर जो सड़क होगी, अगर चौराहा है तो चौराहे पर रख दीजिए, और अगर चौराहा नहीं है तो आपको अपनी जो अगर आपका गली के अंदर मकान है तो गली के बाहर रख कर आना है और घर से मतलब उसको दूर रखना है, आपको घर के आगे नहीं रखना है। घर से आपको ऐसा कि कम से कम चालीस पचास कदम दूर तो आपको जाना ही जाना है। वो ले जा कर के आपको रखाना है और रखने के बाद में आपको पीछे बिल्कुल भी मुड़ना नहीं है। जैसे ही आप उसको रखें, पीछे मुड़कर ना देखें, तुरंत अपने घर में आ जाएं। घर में आने के बाद आप यथावत अपना जो भी आपकी दिनचर्या है, ये कार्य आपको करना है। तो जब आप ये करेंगे तो इसका अर्थ ये होता है कि जो आपके घर की दरिद्रता है वो माँ भगवती आपके कूड़े के साथ में बाहर भेज देती हैं माँ लक्ष्मी, और स्वयं अखंड रूप से आपके घर में रह जाती हैं। क्योंकि माँ लक्ष्मी फेरा मारकर चली जाती हैं। दिवाली का समय होता है, सबके घर ज़रूर आती हैं और सुबह के समय तो ज़रूर ही आती हैं। चार बजे का समय होता है तो चार बजे के समय वो ज़रूर दिवाली की रात को देखने आती हैं कि कौन जाग रहा है, कौन क्या कर रहा है, कौन उनका नाम जाप कर रहा है, कौन कितनी सफाई रखता है। क्योंकि महालक्ष्मी को सफाई पसंद है, सफाई में वो आती हैं, इसलिए घरों की सफाई की जाती है। गंदगी में माँ लक्ष्मी बिल्कुल भी निवास नहीं करती, गंदगी गंदगी में जो है दरिद्रता निवास करती हैं। एक महालक्ष्मी उनकी बहन है, वो निवास करती है। तो जब वो आती हैं, महालक्ष्मी आती हैं तो घर में दरिद्रता दरिद्रता होती है, और जब माँ लक्ष्मी आती हैं तो घर में धन संपदा की कोई कमी नहीं रहती। तो आप इस उपाय को कीजिए, बहुत ही आसान उपाय है और आपको ये उपाय हर साल करना है, कोई ये एक दिन का उपाय नहीं है। जब भी आपकी दिवाली आती है आपको ये उपाय अवश्य ही करना है। अब अपने सब्सक्राइबर का प्रश्न लेती हूँ। प्रश्न है, मेघन टावडे जी का। सॉरी, मुझे नाम लेना नहीं आ रहा है। माँ मेरी उम्र चौबीस साल है और मेरी शादी नहीं हुई है। माँ काली की शक्ति है मुझ पर और माँ मेरी हर मनोकामना पूरी करती हैं। लेकिन जब भी मैं अमावस्या या शनिवार मंगलवार को काला कपड़ा पहनती हूँ तो मेरी तबीयत थोड़ी देर में ख़राब हो जाती है। ऐसा क्यों? प्लीज़ मुझे बताएँ माँ। देखिए बच्चे, ये आपका प्रश्न है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है और और भी बच्चे ध्यान से सुने जिनके साथ ये परिस्थिति होती है मंगल शनिवार को या अमावस्या के दिन जिनकी तबीयत ख़राब होती है, या चतुर्दशी के दिन भी जिनकी तबीयत ख़राब होती है काला कपड़ा पहनने से, क्योंकि जो काला कपड़ा होता है वो माँ भगवती का प्रतीक होता है, माँ काली का प्रतीक होता है। लेकिन तंत्र में तांत्रिक लोग भी काले कपड़े का प्रयोग करते हैं। जिन लोगों के साथ ये परिस्थिति बन रही है तो इसका अर्थ ये है कि आपके साथ में कोई ना कोई शमशानी क्रिया की गई है, जिस कारण से काला कपड़ा पहनते ही आपकी तबीयत ख़राब होती है। और वो शमशानी क्रिया भी ऐसी है कि शमशान में कोई काला कपड़ा आपके नाम से गाड़ा गया है और इस कारण से ही जब भी आप काला वस्त्र धारण करती हैं तो आपकी तबीयत ख़राब होने लगती है। तो माँ भगवती भी बहुत लोगों को काला वस्त्र धारण करने के लिए मना करती हैं अगर उनकी कहीं ना कहीं शमशानी क्रिया होती है। तो यही कारण है। तो आप काला वस्त्र धारण ना करें। आपको ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो माँ काली के पुजारी हैं, माँ भगवती के पुजारी हैं, वो काला वस्त्र ही पहने तो माँ प्रसन्न होगी। लेकिन आप सामान्य वस्त्र पहनकर लाल वस्त्र पहन सकती हैं। माँ काली को लाल वस्त्र भी पसंद है तो लाल वस्त्र भी आप पहन सकती हैं। वैसे भी सामान्य और गृहस्थ व्यक्तियों को लाल वस्त्र ही पहनना चाहिए। काला वस्त्र तो साधक और भक्ति ही पहन सकते हैं माँ काली के लिए। और आप सामान्य हैं तो लाल वस्त्र धारण कीजिए। अगला प्रश्न है राकेश मीना जी का। इन्होंने मुझसे पूछा है, जय माता दी, मेरे घर में माता रानी का बहा है, मतलब माता रानी इनके यहाँ आती हैं और मेरे पापा पापा जी को आ, आती मेरे पापा जी को आती थी, उनको शांत हुए पच्चीस साल हो गए हैं, अब किसको आएगी मुझे कुछ समझ नहीं आता। तो इनका अर्थ ये है कि इनके पिताजी को सवारी आती थी जो अब जो कि अब शांत हो चुके हैं, पच्चीस साल हो चुके हैं, लेकिन इनको ये ये नहीं पता कि वो सवारी किस व्यक्ति पर आएगी। देखिए बच्चे, ये आप चुनाव नहीं करते कि माता रानी किस पर आएंगी, ये चुनाव माँ भगवती स्वयं करती हैं कि हमें किस पर जाना है। और ये जो सवारी का समय होता है, सवारी जब एक से दूसरी पीढ़ी पर ट्रांसफ़र होती है तो उसको जो है एक समय सीमा होती है, जिस समय सीमा के अंदर सवारी एक एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति पर आती है। और वो जो समय सीमा होती है पच्चीस साल से लेके पच्चीस साल से लेके चालीस वर्ष तक की वो समय सीमा होती है। जैसा कि आप कहते हैं अभी पच्चीस साल हो चुके हैं, तो पच्चीस साल होने के बाद में अब अब के बाद में चालीस वर्ष के अंदर अंदर तक आपके पिताजी की मृत्यु के मृत्यु होने के चालीस वर्ष तक में सवारी किसी न किसी पर ज़रूर आएगी। आप चिंता ना करें, क्योंकि फिर भी मैं ये कहती हूँ कि सवारी स्वयं चुनाव करती है अपने माध्यम का। तो आप इस बारे में विचार कर कर परेशान ना हो, आप केवल माँ भगवती की सेवा करते रहें।
तो मित्रों, आशा करती हूँ आपको अपने प्रश्नों के उत्तर भी मिल गए होंगे। माँ भगवती से यही प्रार्थना करती हूँ कि वो आपके भंडारे भरती रहे, आपकी सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करती रहे। आपसे फिर मिलूंगी अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय महाकाली, जय महाकाल।